नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आप सबकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है एनवीएस एग्जाम की? दोस्तों आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग आप बेहतरीन तरीका से प्रिपरेशन करते रहें। ओके, आप सिर्फ एग्ज़ाम डेट का वेट मत करें, क्योंकि एनटीए के द्वारा जब भी एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर की जाएगी दस दिन में ही आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। ओके, इसलिए आप अच्छे से कंटिन्यू प्रिपरेशन करते रहें। और आपको इस चैनल पे हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का बेहतरीन कंटेंट दे रहे हैं। अभी कुछ दिनों से वीडियो नहीं आ रही है, लेकिन बहुत जल्द वीडियो कंटिन्यू आना स्टार्ट हो जाएगा। अभी तक हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का जितना भी वीडियो आया है, ऑल टू ऑल वीडियो आप लोग देख लें। आपको इसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा एनवीएस हिंदी 2024 करके, एनवीएस कंप्यूटर 2024 करके और एनवीएस जीके 2024 करके प्लेलिस्ट अवेलेबल है। ओके दोस्तों, यदि आप लोग इस एनवीएस के वैकेंसी में junior secretariat assistant पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। ओके दोस्तों, जैसा कि आपको कुछ दिन पहले बताए थे कि nvs non teaching 2024 के वैकेंसी में किस किस पोस्ट के लिए कितना कितना अप्लाई हुआ है, आपको सभी पोस्ट का बताए हैं कि किस पोस्ट में कितना अप्लाई हुआ है, और वो आरटीआई इन्फॉर्मेशन था जो कि एनटीए के द्वारा दिया गया था और वो हंड्रेड परसेंट क्या है, जेन्युइन है। ओके, तो यदि आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर देख लें, आपको पता चलेगा कि किस पोस्ट में कितना कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके दोस्तों, आज आपको nvs jsa 2024 का Target Score के बारे में बताएंगे। आपको ये Target Score किस बेसिस पे बताएंगे, तो वो nvs jsa 2022 के फाइनल कट ऑफ से और kvs jsa 2023 के फाइनल कट ऑफ से कंपेयर करके बताएंगे। ओके, तो आइए हम लोग फुल एनालिसिस करते हैं, अच्छे से आपको बताते हैं, पॉइंट टू पॉइंट आपको बता देते हैं जो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ओके, तो दोस्तों यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे हमने kvs jsa 2023 और 2022 दोनों लिख दिए हैं, इसलिए क्योंकि नोटिफिकेशन 2022 करके ही आया था। ओके, लेकिन इसका सब कुछ प्रोसेस हुआ कब, 2023 में। ओके, तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं nvs jsa 2022 का सब कुछ डिटेल्स इन्फॉर्मेशन देखते हैं और उसके बाद आपको अच्छे से समझाएंगे कि आप कितना टारगेट रखें, आप अपना टारगेट कितना फिक्स करें कि इतना स्कोर आपको लाना है यदि आपको जॉब लेनी है तो। ओके, आप सिर्फ एग्ज़ाम देकर देखेंगे कि किस तरह का पेपर आएगा तो वो फिर एक अलग बात होगी। यदि आपको जॉब लेनी है, फाइनल सिलेक्शन लेनी है, तो आप एक Target fix करके रखें कि आपको इतना स्कोर लाना है। ओके, तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि nvs jsa 2022 में जो टोटल वैकेंसी था वो कितना था, 622 था, और ये आपको jnv cadre का बता रहे हैं। तो ये jnv cadre में कितना वैकेंसी था दोस्तों, वो 622 था। और उसके बाद इसमें जो टोटल अप्लाई हुआ था वो कितना हुआ था, एक लाख बेरासी हज़ार तीन सौ तिरानवे कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। और ये सब डाटा RTI Reply का डाटा है, आपको ये वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा, आप लोग सर्च करके देख सकते हैं, आपको वो सब वीडियो मिल जाएगा। एनवीएस 2022 total form apply, KVS 2022-23 total form apply, सब कुछ करके वीडियो अवेलेबल है, आपको वीडियो मिल जाएगा।
तो दोस्तों इसमें वैकेंसी था 622 और अप्लाई हुआ एक लाख बिरासी हज़ार तीन सौ तिरानवे कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। और उसके बाद आप लोग इस तरह से देख सकते हैं पर पोस्ट कंपटीशन कितना हुआ, तो दो सौ तिरानवे कैंडिडेट एक पोस्ट के लिए अप्लाई किया था। मतलब एक तरह से इतना ज़्यादा इसमें कंपटीशन था NVS JSA 2022 में jnv cadre में। ओके, और ये जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो स्कोर था वो कितना था, फुल स्कोर इसका 130 का था। और एग्ज़ाम मोड क्या था, वो ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम हुआ था। ओके, और इसके बाद हम लोग देखें पेपर का लेवल, क्योंकि कट ऑफ जो डिसाइड होती है वो वैकेंसी कितना था, कैंडिडेट कितना अप्लाई किया, पेपर का लेवल क्या था। तो NVS JSA 2022 का जो पेपर का जो लेवल था दोस्तों वो मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट लेवल का क्वेश्चन पूछा गया था। आप ओवरऑल पेपर को देखेंगे तो कोई कोई सेक्शन ईजी था, कोई कोई बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट था, जैसे कि कंप्यूटर, जीके, ये सब आसान नहीं पूछा गया था। ओके, तो आप लोग एक तरह से ये कह सकते हैं कि NVS JSA का जो पेपर था वो मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट लेवल का था। ओके, और अब आइए कि क्या इसमें निगेटिव मार्किंग था, तो हाँ था। तो इसमें वन फोर्थ निगेटिव था और निगेटिव मार्किंग भी कट ऑफ पे असर डालती है। ओके, और उसके बाद अब आप लोग अच्छे से देखें कि फाइनल कट ऑफ कितना गया था NVS JSA 2022 का jnv cadre का फाइनल जो नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ था कितना था, वो आप लोग एक एक करके देख लें। आपको फाइनल कट ऑफ इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मेन जो होता है वो फाइनल कट ऑफ ही होता है और आपको भी इसी पे टारगेट करना होगा कि हमको फाइनल कट ऑफ क्लियर करना है। ओनली आपको रिजल्ट नहीं देना है, आपको ओनली टाइपिंग दे के घर नहीं आना है, आपको जॉब लेना है। तो इसके लिए फाइनल कट ऑफ पे आपको टारगेट रखना होगा। ओके, तो आइए एक एक करके हम लोग कट ऑफ देख लें कि कितना कितना कट ऑफ गया था। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यूआर का फाइनल कट ऑफ जो गया था वो उन्यासी पॉइंट फाइव गया था और ये नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ है, क्योंकि जब एक शिफ्ट से ज़्यादा शिफ्ट में एग्जाम होती है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन की जाती है और ये एनवीएस में भी किया गया था। ओके, तो 130 में जो फाइनल कट ऑफ गया वो कितना गया, उन्यासी पॉइंट फाइव। इसको आप परसेंटेज में निकालेंगे तो 61% फाइनल कट ऑफ गया था यूआर का। ये कट ऑफ ज़्यादा नहीं है, इसको आप कम कट ऑफ कहेंगे। ये कम कट ऑफ जाने का जो मेन रीज़न था वो क्या था, पेपर का लेवल था, वो मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल का था, इसलिए इसमें कट ऑफ कम गया। समझ में आ गया दोस्तों। और उसके बाद अब आप लोग देखें ओबीसी का, तो ओबीसी का जो कट ऑफ गया था वो 75.563 गया था, ये नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ था। ओके, आप इसको परसेंटेज में निकालेंगे तो 58% के आसपास। इसके बाद अब आप लोग देख लें एससी का, तो एससी का इकहत्तर पॉइंट जीरो वन थ्री गया था 130 में, इसको आप परसेंटेज में निकालेंगे तो चौवन पॉइंट सिक्स टू परसेंट गया था। इसके बाद अब आप लोग देखें एसटी का, तो एसटी का जो फाइनल कट ऑफ गया था वो 68.069 गया था, ये 130 में था, इसको आप परसेंटेज में निकालेंगे तो 52% के आसपास फाइनल कट ऑफ गया था। और अब देखें लास्ट में ई डब्ल्यू एस का, तो इसका 75.25 गया था 130 में, और परसेंटेज में देखेंगे तो 58% के आसपास इसका फाइनल कट ऑफ गया था। तो ओबीसी और ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ लगभग आसपास था, 75.25 और 75.563 ये आसपास था। ओके, तो ये ज़्यादा कट ऑफ नहीं है। यदि पेपर का लेवल 2022 के तरह ही आएगा तो इस बार भी इसी तरह का कट ऑफ आपको देखने को मिल सकता है। ओके, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी। यदि पेपर का लेवल इजी आएगा तो फिर कट ऑफ तो हाई जाएगा ही जाएगा। तो लास्ट में आपको हम सब कुछ बताते हैं कि आपको कितना Target Score रखना होगा, किस तरह का पेपर आएगा तो कितना आप Target Score रखें, सब कुछ आगे आपको बताते हैं। तो दोस्तों ये आपका हो गया NVS JSA 2022 का। और अब आप लोग देखें kvs jsa 2023 का फाइनल कट ऑफ कितना गया था, इसमें कितना कंपटीशन था, पेपर का लेवल क्या था, सब कुछ आप लोग अच्छे से देखें। तो इसमें वैकेंसी कितना था दोस्तों, 702 था kvs jsa 2023 में। ओके, और इसमें टोटल कितना अप्लाई हुआ था, तो चार लाख इकहत्तर हज़ार एक सौ बिरानवे कैंडिडेट अप्लाई किया था, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। ओके, NVS jsa में 1,80,000 के आसपास आपको बताए, इसमें कितना हो गया, 4,71,000 हो गया, बहुत ज़्यादा अप्लाई इसमें हुआ था। तो इसमें कंपटीशन आप लोग देखेंगे तो 654 कैंडिडेट एक पोस्ट के लिए था। तो आप NVS jsa 2022 से कंपेयर करेंगे तो उसमें 293 था और इसमें 654 है, है ना। तो आप लोग देखेंगे तो दुगुना से भी ज़्यादा इसमें कंपटीशन था kvs jsa में। ओके, और उसके बाद अब आप लोग देखें इसमें जो स्कोर था, फुल स्कोर कितना था, 120 का था। सिलेबस दोनों का सेम था। ओके, जो भी था Hindi, computer, GK, GS, reasoning, math, NVS JSA में भी था और kvs jsa में था। NVS jsa में 130 का था और ये 120 का था। ओके, हाँ, तो अंतर ये था जो कि आपको ध्यान रखना होगा। और इसका भी एग्जाम ऑनलाइन हुआ था। और उसके बाद इसका पेपर का जो था लेवल वो इजी टू मॉडरेट आ गया था। किसका, kvs jsa का। इसका पेपर ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आया था। ओके, कोई कोई सेक्शन बहुत ही इजी था, कोई कोई थोड़ा सा मॉडरेट था, इसमें ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। ओके, हाँ, और एक बात इसमें क्या थी कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं थी, kvs jsa में निगेटिव मार्किंग नहीं थी, इसी कारण से भी इसका कट ऑफ बहुत ज़्यादा गया। ओके, कितना कितना गया था आइए आप लोग अच्छे से देख लें। तो इसका जो फाइनल कट ऑफ गया था दोस्तों वो आपका 120 में 110.92 गया था। किसका, यू आर का कट ऑफ। ये फाइनल कट ऑफ है, 92% से ऊपर फाइनल कट ऑफ गया था जो कि बहुत ज़्यादा है। और आप NVS jsa का देखें उसका कितना था, इकसठ परसेंट फाइनल कट ऑफ गया था, तो बहुत ज़्यादा फाइनल कट ऑफ गया था। इसके बाद अब आप लोग देखें ओबीसी का, तो ओबीसी का फाइनल कट ऑफ 93.32 गया था, जो कि जनरल और ओबीसी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था। ओके, लगभग 17 नंबर का इसमें डिफरेंस था, जो कि बहुत ज़्यादा था kvs jsa में, है ना। NVS jsa में ज़्यादा डिफरेंस नहीं था, लेकिन kvs jsa में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था। ओके, और ये जो कट ऑफ है दोस्तों वो 120 में है और ये नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ है क्योंकि इसका भी एग्जाम एक शिफ्ट से ज़्यादा शिफ्ट में हुआ था। ओके, और उसके बाद एससी का फाइनल कट ऑफ 88.53 गया था। उसके बाद अब आप लोग देखें एसटी का, तो एसटी का 84।
थ्री फाइव गया था। और इसके बाद अब आप लोग देखें ई डब्ल्यू एस का, तो इसका 92.30 गया था। तो ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस का लगभग एक समान था, है ना, लेकिन यू आर का कट ऑफ बहुत ज़्यादा चला गया था kvs jsa का। ओके, तो ये आपका फाइनल कट ऑफ था। देखेंगे तो nvs jsa से ज़्यादा ही था, वैकेंसी में ज़्यादा अंतर नहीं था, लेकिन इसमें अप्लाई बहुत ज़्यादा हुआ था, दो गुना से भी ज़्यादा इसमें अप्लाई किया था nvs jsa के कंपैरिजन में kvs jsa में। उसके बाद पेपर का लेवल बहुत ही ईजी इसमें आया था और उसके बाद इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं था, इसलिए kvs jsa का कट ऑफ इतना ज़्यादा हाई गया था। ओके, तो दोस्तों अब आइए आपको बताते हैं कि nvs jsa 2024 का Target Score आपको कितना रखना पड़ेगा। आप ये kvs jsa और nvs jsa का फाइनल कट ऑफ देख लिए जो कि previous year का था, तो इसी के अकॉर्डिंग आपको एक टारगेट फिक्स करके रखना पड़ेगा। तो इसमें nvs jsa 2024 में वैकेंसी कितना है, तो 360 है। ओके, इसके बाद इसमें टोटल अप्लाई कितना हुआ है, तो सतासी हज़ार छः सौ कैंडिडेट ने इसमें अप्लाई किया है। आप इसको देखेंगे तो इस पर कंपटीशन कितना है, तो, तो इसमें एक पोस्ट के लिए 243 कैंडिडेट अवेलेबल है, जो कि previous year कितना था, 293 था। वैकेंसी भी ज़्यादा था और अप्लाई भी इस साल से दुगुना हुआ था उस साल, है ना। तो आप लोगों के लिए ये एक अच्छी बात है। उसके बाद इस बार भी इसमें फुल स्कोर कितना है, 130 का है। और उसके बाद इसका भी जो एग्जाम होगा वो सी बी टी मोड यानी कि ऑनलाइन एग्जाम होगा। और इसमें भी इस बार क्या है, निगेटिव 1/4 है, जैसा कि पिछले बार था, है ना। और उसके बाद इसमें पेपर का लेवल है ना, कट ऑफ जो डिसाइड करेगी, मेन फैक्टर जो होगा वो ओवरऑल पेपर का लेवल होगा कि किस तरह का पेपर पूछा जाएगा। ओके, अभी एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताना एक मूर्खता होगा और आपको हम भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ नहीं बता रहे हैं, आपको हम एक Target Score बता रहे हैं कि आपको एक टारगेट कितना फिक्स करना होगा, है ना। क्योंकि जीवन में यदि आपका कोई टारगेट नहीं है तो फिर आप किसी लायक नहीं है, है ना। आप किसी भी सेक्टर में हो, आपको एक टारगेट फिक्स करना होगा कि हमको ये आगे अब करना है, है ना। तो यदि आपको इसमें जॉब लेनी है तो आपको एक टारगेट फिक्स करना होगा कि फाइनल सिलेक्शन के लिए आप कितना स्कोर करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग आप मेहनत करें। आप देखें कि आपका कौन सा सेक्शन बहुत अच्छा है, यानी कि math, reasoning, GK, English, computer, Hindi में कौन-कौन सा सेक्शन आपका बहुत स्ट्रॉन्ग है, उसमें आप अच्छा स्कोर करने का कोशिश करें। जो सेक्शन आपका अच्छा नहीं है उसमें आप अभी ज़्यादा मेहनत करें, ज़्यादा आप सीखने का प्रयास करें, जिससे आप उसमें भी एक अच्छा खासा स्कोर आप कर सकते हैं। ओके, तो आइए आपको अच्छे से बताते हैं कि यदि पेपर ईजी टू मॉडरेट आया, जैसा कि kvs jsa में आया था, ओके, यदि उस तरह का पेपर आया तो आप टारगेट रखेंगे 130 में कम से कम 100 स्कोर करने का, हंड्रेड, एक सौ तीस में हंड्रेड स्कोर आप कम से कम करने का, है ना। यदि आप हंड्रेड टू हंड्रेड टेन तक आप कर देते हैं स्कोर तो आपका फाइनल सिलेक्शन पक्का रहेगा। यदि पेपर का लेवल इजी टू मॉडरेट आएगा तो कितना आप टारगेट रखेंगे फिक्स करके। अब आप टारगेट ही रखेंगे अस्सी नंबर का, सत्तर नंबर का, तब तो एक अलग बात हो गई, है ना। पिछले बार तो जितना कट ऑफ गया था उतना आपको स्कोर लाना है, तो आप ये बिल्कुल भी ना करें, आप ये बिल्कुल भी ना सोचें। आप टारगेट रखेंगे एक सौ से एक सौ दस तक लाने का, कम से कम आपको ये बताएं हैं टारगेट, इससे ज़्यादा आप लाएंगे तो और अच्छी बात है, है ना। और यदि पेपर का लेवल मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट आ गया तो फिर आप दस से पंद्रह नंबर कम भी लाएंगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, क्योंकि पेपर डिफ़िकल्ट आने के बाद दस से पंद्रह नंबर का अंतर आ ही जाता है। ओके, तो आपसे हम यही कहेंगे कि अभी आप टारगेट रखें हंड्रेड स्कोर का, एक सौ तीस में हंड्रेड। अब आप सोचें कि आपको किस किस सेक्शन में कितना कितना लाना है, लेकिन आप टारगेट हंड्रेड फिक्स कर लें, हंड्रेड या उससे ऊपर कम से कम। ओके, हाँ, क्योंकि लाने वाले तो एक सौ तीस में एक सौ तीस भी लाएंगे, जैसा कि पिछली बार भी लाए हैं, पहले भी लाए हैं और इस बार भी लाएंगे। लेकिन एक सौ तीस सभी कैंडिडेट नहीं ला सकता है, वो एक से दो कैंडिडेट ही होते हैं, इसलिए आप कम से कम टारगेट रखें हंड्रेड। हाँ तो दोस्तों, यदि आप लोग मेरी बात से सहमत हैं तो आप वीडियो को जरूर लाइक करें, आप अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अभी तक जितना भी वीडियो आया हुआ है ऑल टू ऑल वीडियो आप लोग देख लें। आगे जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी आपको बताते रहेंगे। आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करें और हो सकता है तो सितंबर में भी आपका एग्जाम डेट आ सकता है, यानी कि इस महीना भी आपका एग्जाम हो सकता है। ओके, तो आप लोग अच्छे से मेहनत करते रहें, अच्छे से प्रिपरेशन करते रहें, आप ऑलवेज रेडी रहें एग्जाम देने के लिए। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।